Hello friends, welcome back another video. This is Anwar Sheikh and you are watching Cummins service Anwar YouTube channel. Friends, आज BS6 गाड़ी में जो Tbap sensor लगा रहता है उसके जो कंप्लीट डिटेल्स इस वीडियो में मिल जाएगा। तो इसका जो फॉल्ट कोड क्या क्या आता है सबसे ज़्यादा और क्या क्या काम करना पड़ता है, कैसे चेक करना पड़ता है, वो हम कम्प्लीटली बताएंगे। तो फ्रेंड्स, आप वीडियो को लास्ट तक देखते रहे। और जो फ्रेंड्स ये जो मेंबरशिप का ऑप्शन है जो ज्वाइन बटन सब्सक्राइब बटन के नीचे मिलेगा जो ज्वाइन बटन, तो इसमें ज़रूरी नहीं है जो ज्वाइन करना ही पड़ेगा, ऐसा कुछ बात नहीं है। लेकिन आप सबको रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक कर दिया करो भाई। और ये जो आपका इच्छा है तो ये ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप। ये जो सपोर्ट जो है हेल्प सपोर्ट फ़ोन पे भी मिल सकता है। ओके ओके सो आज जो ये temperature barometric pressure sensor, Tbap sensor absolute pressure जो है, temperature barometric absolute pressure sensor, तो इसमें जो वायर रहता है चार वायर रहता है। तो इसमें चार वायर में दो वायर सिग्नल का रहता है, एक फाइव वोल्ट सप्लाई रहता है और एक ग्राउंड रहता है। तो फ्रेंड्स इसमें हम देख लेंगे जो कहाँ से कहाँ ये सर्किट कनेक्शन होता है। और इसमें जो ज़्यादा से ज़्यादा फॉल्ट कोड आता है आपको पता ही होगा, जो 0741, 0742, 0691 और जो आता है ट्रिपल फाइव फाइव सेवन सिक्स, पचपन छिहत्तर। तो ये पचपन छिहत्तर के ऊपर बहुत बार जो कभी-कभी ऐसा होता है जो सब कुछ ठीक है पचपन छिहत्तर भी नहीं जाता है, ये एक प्रॉब्लम है भाई। तो फ्रेंड्स हम देखेंगे मैनुअली जो ये 741 और 742 691 जो ऐसा कोड आएगा Tbap sensor के ऊपर, तो हम कम्प्लीटली इसका सॉल्यूशन करेंगे। तो Friends video को एंड तक देखते रहे। ओके सो देखते हैं, सीखते हैं। तो फ्रेंड्स ये आप देख सकते हो ये Tbap sensor है जो इनटेक लाइन में रहता है। तो एयर फिल्टर जो से जो इनटेक होस आता है वो होस में ये जो सेंसर है Tbap sensor ये सेट रहता है। तो ये आप देख सकते हो पिन नंबर लिखा हुआ है सेंसर के ऊपर एक चार। तो फ्रेंड्स यहाँ पर एक नंबर वायर उसको बोलेगा, तब उसके बाद दो तीन चार ऐसा करके चार वायर है ये Tbap sensor में। तो फ्रेंड्स इसमें जो फॉल्ट होने के कारण ऐसा लिखता है जो मीटर बोर्ड में DF electrical system fault, SCR system fault, ऐसा ऐसा तैसा फॉल्ट कोड जो मीटर बोर्ड में शो हो जाता है। और कभी-कभी ऐसा होगा DF नहीं जो खाएगा, तो ऐसा भी मीटर बोर्ड में लिखता है। तो फ्रेंड्स हमको देखते हैं इसको। फ्रेंड्स ये आप देख सकते हो BS6 temperature barometric absolute pressure sensor. तो यहाँ पर ये जे टू ई सी एम छब्बीस सत्तर है, ये जे टू का कपलर है। ये जो पिन नंबर है आप देख सकते हो जे टू का अड़सठ पाँच उनसठ सतहत्तर, और ये जो Tbap sensor है एक दो तीन चार, तो ऐसे करके लिखा है। तो फ्रेंड्स इसमें जो सप्लाई जाता है ये फाइव वोल्ट सप्लाई और एक रिटर्न है 77 नंबर पिन से फोर। तो ये दोनों सिग्नल है, एक जो प्रेशर एयर का इनटेक एयर का कितना प्रेशर है वो नापता है और ये एयर का टेम्परेचर जो है वो नापता है। तो ये दोनों सिग्नल हो गया, एक फाइव वोल्ट सप्लाई और एक रिटर्न। तो ये आपका जो वायरिंग डायग्राम कंप्लीट हो गया। तो फ्रेंड्स कभी कभी ऐसा होता है जो फाइव वोल्ट सप्लाई इस दो, दो नंबर वायर में जो फाइव नंबर पिन से ऐसे नहीं आता है, तब ये 742 जो कोड है ये गाड़ी में देखा 742 कोड एक्टिव में है, लेकिन ये दो नंबर जो वायर है दो नंबर पिन में फाइव वोल्ट सप्लाई नहीं मिल रहा था, ये तीन नंबर में मिल रहा था। तो फ्रेंड्स इसमें गड़बड़ी हो रहा था, तो हम क्वांटिटी चेक किया इस वायर का, जो हर एक वायर का कंटिन्यूटी चेक किया, तो कंटिन्यूटी में ये जो तीनों वायर है तीनों वायर में कंटिन्यूटी दे रहा था, लेकिन ये जो फाइव वोल्ट सप्लाई जो है ये जो ये पाँच नंबर पिन से जो Tbap sensor का दो नंबर पिन था इसमें कंटिन्यूटी नहीं दे रहा था। तो फ्रेंड्स इसमें जो पाँच नंबर पिन से दो नंबर पिन में कहीं प्रॉब्लम होगा, तो फ्रेंड्स ये जो पाँच नंबर पिन से वार भी सेंसर तरफ जाता है, जो एक्सीलेटर पेडल का डी नंबर पॉइंट में जाता है, और जो आपका जो है डोजिंग वाल्व में जाता है, और जो डीपी सेंसर में जाता है, ये सब जो फाइव फाइव वोल्ट सप्लाई ये पाँच नंबर पिन से ही और जो Tbap sensor ये सेंसर सब में जाता है। तो फ्रेंड्स इसमें हम क्या किया, जो इसमें तो पाँच नंबर पिन से ऐसा प्रॉब्लम कहीं नहीं मिला, रात में काम किया था, तो इसको हम सिंपली कर दिया, जो एक्सीलेटर पैडल का जो डी नंबर पॉइंट है फाइव वोल्ट सप्लाई, तो वहाँ से यहाँ पर सिर्फ चेक किया जो इसमें जुड़ के। तो फ्रेंड्स इसमें जो जुड़ दिया तो इसमें जो 742 कोड और पचपन छिहत्तर पचपन छिहत्तर कोड था वो भी इनएक्टिव हो गया था। तो फ्रेंड्स इसमें पचपन छिहत्तर, सात सौ बयालीस, सात सौ इकचालीस, छः सौ इक्यानवे, तो ये आपको अच्छे से वायरिंग को चेक करना है, जो क्वान्टिटी बराबर आ रहा है या नहीं, एक दूसरे के साथ सटा हुआ है, ऐसा कुछ ऐसा सब कुछ एक के बाद वायरिंग को प्रॉपर तरीके चेक करना चाहिए। तो फ्रेंड्स हम दिखा देते हैं फॉल कोड क्या क्या आता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो 742 जो फॉल कोड है, turbo charger one compressor intake pressure circuit voltage below normal और शॉर्टेड टू लो सोर्स, ऐसा करके 742 का एक फॉल कोड आए है। और जो पचपन छिहत्तर है, engine air filter differential pressure data valid but above normal operating range less saver level, तो ऐसे करके 0741 0691, तो इसमें भी ऐसा डिस्क्रिप्शन लिखा लिखेगा जो टर्बो चार्जर का। तो फ्रेंड्स ये जो वायरिंग है, वायरिंग को अच्छे से आपको चेक करना पड़ेगा। और उसके बाद ये जो आप देख सकते हो जो चेक पॉइंट, ये जो सब फॉल कोड आता है सबसे ज़्यादा ये सात सौ बयालीस, सात सौ इकचालीस, छः सौ इक्यानवे और पचपन छिहत्तर। ये जो पचपन छिहत्तर है तो हम बहुत भाई फ़ोन किया था, सब्सक्राइब आप सब कॉल किया था जो भाई पचपन छिहत्तर नहीं जा रहा है, ये एयर फिल्टर नया डाला फिर भी नहीं जा रहा है। लेकिन मेरे सामने जो ये ऐसा दो गाड़ी आया तो ये फॉल कोड के साथ आया पचपन छिहत्तर, सात सौ बयालीस, चाहे सात सौ इकचालीस, चाहे छः सिक्स नाइन वन, ये कोड के साथ पचपन छिहत्तर आया था। तो पचपन छिहत्तर आने के बाद ये जो कोड इनएक्टिव हुआ, उसके बाद ये पचपन छिहत्तर सिर्फ क्लियर किया तो ये पचपन छिहत्तर हट गया था। तो फ्रेंड्स इसके बाद आप देख सकते हो चेक पॉइंट क्या क्या कर सकते हैं। तो check wiring supply five volt and wall wire continuity. तो फ्रेंड्स इसमें जो सब वायर है वायर का कंटिन्यूटी चेक करना है और check air filter, air filter check करना है, इनटेक पाइपलाइन कहीं लीकेज वगैरह कुछ है ऐसा कुछ चेक करना है, और सेंसर में भी बैड कंडीशन। तो फ्रेंड्स इसमें सेंसर भी ख़राब हो सकता है, तो ये सब अच्छे से आपको चेक कर लेना है। और जो भाई बोला जो मेंबरशिप का ऑप्शन, तो इसमें जो यूँ ही तो सपोर्ट करते रहे और करते रहेंगे, और आप सब भी मेरे को सपोर्ट करते रहे और चैनल पर जुड़े रहे भाई। Okay, so thanks for watching and channel नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें भाई।